आज का जो वीडियो होने वाला है, OPTION TRADING जो करते हैं उन लोगों के लिए ज़बरदस्त होने वाला है। जी हाँ, अगर आप लोग इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप कर दोगे तो मैं गारंटी दे देता हूँ आप लोगों को ये स्ट्रेटजी के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। पहला जो इसका रूल्स है इस स्ट्रेटजी का, आप लोगों को पूरा फुल डिटेल के अंदर समझना है। अगर ये फुल डिटेल के अंदर इस स्ट्रेटजी को नहीं समझते हो तो ये स्ट्रेटजी कामकाज करके नहीं देगी। आप लोग प्रूफ देख लेना, अगर आप लोग वीडियो को स्किप कर दोगे तो आप लोगों को ज़रा सा भी समझ में नहीं आएगा। तो देखिए ये जो वीडियो है, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। इस वीडियो को आप लोग अच्छे तरीके से अगर देखोगे तो Nifty 50 के अंदर आप लोगों को अगर एक्यूरेसी की बात करेंगे तो इसकी एक्यूरेसी होगी 85% एक्यूरेसी होगी। ठीक है, आप लोग अपने चार्ट के ऊपर भी इसे मार्क करके देखना और इसकी बैक टेस्टिंग करके देख लेना, सारे चीज़ें आप लोगों को डिटेल के अंदर समझ में आ गई, आ जाएगी। ठीक है, तो देखिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है, आप लोग एक लाइक ज़रूर से ज़रूर करें और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन के नोटिफिकेशन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और एक बात मैं आप लोगों को कह देना चाहता हूं, अगर आप लोगों को मेरे टाइम के ऊपर अगर स्ट्रेटजी को अगर सीखना है, वो सिर्फ मेंबरों के लिए है, तो अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर मेंबरशिप ज्वाइन करते हो तो आप लोगों को उस वीडियो को देखने को मिलेगा। अगर आप लोग नहीं करते हो तो नहीं देखने को मिलेगा। वे जो वीडियो होगा वो सिर्फ होगा किसके लिए होगा, जो मेरे यूट्यूब चैनल पर मेंबर हैं। ठीक है, तो आप लोग फटाफट से ज्वाइन कर लेना जिन लोगों को सीखना है। तो ये जो स्ट्रेटजी है आप लोगों को बहुत ही कामकाज आने वाली है। तो पहले हम यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। सबसे पहले rules number one, rules number आप लोगों को क्या करना है, देखिए मार्केट जो ओपन होती है वो कब ओपन होती है, 9:15 पर ओपन होती है। ठीक है, ये तो आप लोगों को पता लग गया है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या-क्या चीज़ों को आप लोगों को देखना है, तो सबसे पहले आप लोगों को देखना है भैया क्लोजिंग कहाँ पर है। जो प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग होता है ना, उसे आप लोगों को मार्क कर लेना है। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर देख सकते हो, ये क्या है, ये प्रीवियस डे का क्लोजिंग है, तो इसे हम मार्क कर लेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया। और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, 30 मिनट का टाइम फ्रेम को लगा देना है, जैसा कि मैंने यहाँ पर लगा रखा है। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, इसे भी ध्यान से सुनना, टारगेट एसएल सारे चीज़ें बताऊंगा, पूरे डिटेल के अंदर बताऊंगा, लेकिन वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अगर वीडियो को स्किप कर दोगे तो कुछ भी नहीं पता लगेगा। तो देखिए आप लोगों को क्या करना है, ये जो पहला 30 मिनट का कैंडल बनेगा, पहला जो 30 मिनट का कैंडल बनेगा, इसके हाई को मार्क कर लेना है, ठीक है। जैसा कि मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया, और इसके लो को भी मार्क कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर जो टाइम फ्रेम है वो पाँच मिनट का लगा देना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर पाँच मिनट का जो टाइम फ्रेम है लगा दिया है, ठीक है। देखिए अगर इस स्ट्रेटजी पर आप लोग कामकाज करते हो तो आप लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त इसके अंदर प्रॉफिट देखने को मिलेगा, ज़रूर से ज़रूर मिलेगा। और इसकी एक्यूरेसी 85% है। जी हाँ, तो यहाँ पर आप लोग क्लियर कट देख सकते हो, जैसा कि मैंने यहाँ पर पहले 30 मिनट का टाइम फ्रेम लगाया और उसके बाद इसके हाई को और लो को दोनों को मार्क कर लिया। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, तो देखिए इसका जो हाई है आप लोगों के सामने है, कितना हाई है भाई मेरे, इसका हाई है चौबीस हज़ार दो सौ दो का हाई है, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, तो ध्यान से समझिए। अगर यहाँ पर 30 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है और उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पर 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाते हो तो यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर अगर एसएल भी लग जाएगा ना तो उसको भी यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से कामकाज करना है। अगर एसएल यहाँ पर लग जाती है, एसएल कितने पॉइंट का होगा, सारे चीज़ें डिटेल के अंदर बताएंगे। तो यहाँ पर देखो, ये पहला कैंडल है, ठीक है, ये दूसरा कैंडल, ये तीसरा कैंडल, ये चौथा कैंडल, ये पांचवा कैंडल और ये छठवां कैंडल, ये हो गया। तो इसके हाई को मार्क कर लिया, यानी कि 30 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर जो है मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया। और उसके बाद क्या करना है, ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है, ये कैंडल जो बना है लास्ट वाला यहाँ पर, यानी कि जो 30 मिनट का टाइम फ्रेम हमने लगाया, ये जो कैंडल है ये देख सकते हो, ये वाला, ये वाला, अगर इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है 5 मिनट का कैंडल, हम यहाँ पर एंट्री बनाएंगे, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने यहाँ पर एंट्री बना लिया। अब एसएल कैसे लगेगा, तो देखिए जब हम यहाँ पर 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाएंगे ना, तो ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है, ये वाला, ये वाला, ठीक है ना, एसएल हमें कहाँ तक का रखना है भाई मेरे, यहाँ तक का रखना है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ का मैंने एसएल को लगा दिया। अब यहाँ पर क्या सिनेरियो बनेगा, अगर यहाँ का आपने एसएल लगा दिया और क्लोजिंग होने के बाद आपने यहाँ पर एंट्री बना लिया, आपका क्या हो गया, यहाँ पर एसएल हिट हो गया। आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर वेट करना है। कब तक वेट करना है, आप लोगों को ये वेट करना है जब इस सपोर्ट के पास आएगी, जो कि यहाँ पर 30 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर हमने यहाँ पर लो को मार्क किया, जब इस सपोर्ट के पास आएगी और यहाँ पर अगर एक बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन होगी और फॉर्मेशन होने के बाद जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये हैमर कैंडल है, ठीक है, और इसके हाई के ऊपर ये कैंडल ने क्लोजिंग दिया थर्ड वाला, बस यहाँ पर एंट्री बनाओ और एंट्री बनाने के बाद आप लोगों को Nifty 50 के अंदर 50 से लेकर के 70 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। और जो एसएल होगा, जो ग्रीन कैंडल का यहाँ पर फॉर्मेशन होगा, यानी कि जिस ग्रीन कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग देगा वो जो ग्रीन कैंडल होगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आप लोगों को बड़ा करके चार्ट को दिखा देता हूँ। जैसे कि ये ग्रीन कैंडल है, थोड़ा बफर लगा करके यहाँ पर एसएल लगा लो, यहाँ पर हल्का यहाँ पर, और टारगेट आपका यहाँ पर मैंने बता ही दिया 50 से लेकर के 60 पॉइंट तक का रख सकते हो। Nifty 50 के अंदर 50 पॉइंट 60 पॉइंट बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। देखो अगर यहाँ पर आप लोग 50 पॉइंट भी रखोगे तो देखो यहाँ पर एंट्री बनाया, कहाँ पर एंट्री बनाया तो देखो एग्जैक्ट ये कैंडल ने क्लोजिंग दिया तो हमने यहाँ पर एंट्री बना लिया। क्लोजिंग देने के बाद 24,118 का लेवल है, ठीक है। अब यहाँ से लेकर के अगर हम यहाँ तक की बात करेंगे, यहाँ हमने एंट्री बनाया और यहाँ से लेकर के यहाँ तक की बात करेंगे तो देखो ईजिली मैंने क्या कहा 50 टू 60 पॉइंट, यहाँ पर 60 पॉइंट का टारगेट देखने को मिला है या फिर नहीं मिला है, लाइव प्रूफ यहाँ पर दिखा देता हूँ। अगर यहाँ पर आपका एसएल चला भी जाता है तो यहाँ पर आपका टारगेट भी मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हो क्लियर कट आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखो, देखो लॉजिक समझना जरूरी है। अगर यहाँ पर एसएल हिट भी हो जाता है, मैंने पहले ही आप लोगों को क्यों बताया कि आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन और आंसर करोगे, तो मैं आपका जो क्वेश्चन था ना उसका आंसर मैं यहाँ पर दे दिया। अब चलो नेक्स्ट देख लेते हैं, पहले इसको चार्ट को जो है क्लियर कर देता हूँ मैं, तभी आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। अब मैं यहाँ पर 30 मिनट का टाइम फ्रेम को जो है लगा दे, देखिए मैं यहाँ पर बैक टेस्टिंग करके आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर प्रूफ करके दिखाऊंगा। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर क्या है, ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ 30 मिनट का, जैसे कि ये, ये वाला एग्जैक्ट, ठीक है, 30 मिनट का कैंडल फॉर्मेशन हुआ। मैंने इसके लो को मार्क कर लिया, ठीक है, क्योंकि अभी तो लाइव मार्केट नहीं है तो मैंने इसके लो को मार्क कर लिया, आप लोगों को यहाँ पर बैक टेस्टिंग करके दिखा रहा हूँ। तो मैंने इसके लो को मार्क कर लिया। फिर हम यहाँ पर 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पर आ चुका। अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर क्या करना है आपको, अब देख सकते हो मैंने इसके लो को मार्क कर लिया। अब जब लो को जब भाई मैं यहाँ पर मार्क कर लिया तो क्या यहाँ पर मेरा एंट्री बनता है, यहाँ पर देखो आप लोगों के सामने, देखो यहाँ पर कंफ्यूज हो जाओगे, यहीं पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ 30 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर। तो यहाँ पर देखो, मैंने इसको यहाँ पर मार्क कर लिया, इसका लो है और ये कितने तारीख का मार्केट है, चार तारीख का, ठीक है। अब चलो दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया। अब यहाँ पर चलो चार तारीख वाला जो है मार्केट हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ छः, यहाँ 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 देखो एग्जैक्ट यहाँ चार तारीख का है। अब देखो इस कैंडल ने क्या कर दिया भाई मेरे, ये जो हमने लो मार्क किया, ये नेक्स्ट कैंडल जो है इसके लो के नीचे क्लोजिंग दिया और देख सकते हो कितना बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला। और एसएल कहाँ का रखना था, तो देखो ये जो 30 मिनट का जो कैंडल को हमने यहाँ पर मार्क किया, तो देखिए ये first second third fourth fifth sixth, ठीक है, ये जो कैंडल है सिक्स्थ नंबर वाला, यहाँ तक बफर लगा करके आप एसएल लगा लेते यहाँ पर। और टाइम फ्रेम आपको 30 मिनट का ही रखना है, यहाँ पर 5 मिनट का नहीं रखना है, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने एसएल को लगा दिया और ये कैंडल क्लोजिंग होने के बाद हमने यहाँ पर पुट की एंट्री बना लिया। और यहाँ से लेकर के अगर यहाँ तक की बात करें, ये कैंडल ने क्लोजिंग दिया ना, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की अगर हम बात करेंगे तो देखो कितना पॉइंट यहाँ पर बड़े बड़े पॉइंट आप लोगों को देखने को मिल सकता है, लेकिन आप लोगों के ऊपर डिपेंड है आप लोग कितना यहाँ पर टारगेट अचीव कर लेते हो, ठीक है ना। यहाँ पर ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, फिफ्टी टू सिक्सटी पॉइंट का टारगेट रखना है। चलिए अब मैं आपको अगला और दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर बैक टू बैक टेस्टिंग करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। जिन लोगों को सीखना है सीख लीजिए, जिन लोगों को टाइम पास करना है और सिर्फ यहाँ पर तुक्काबाजी करने आए हो तो कोई फ़ायदा नहीं। तुक्काबाजी करने से भाई मेरे कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस मार्केट के अंदर लॉस ही करोगे ना तो प्रॉफिट बना लोगे, मैं गारंटी दे करके कह देता हूँ आप लोगों से। जिन लोगों को सीखना है वो सीखें, जिन लोगों को नहीं सीखना जा सकते हैं। अब यहाँ पर देखो, अगर हम यहाँ पर उससे चार का दिखाया था ना मैंने आप लोगों को, अब यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ भैया, ये एग्जैक्ट पाँच, ये पाँच तारीख का मार्केट है और ये कितने तारीख का मार्केट है, यहाँ पर देखो ये चार तारीख का है और ये पाँच तारीख का, और ये कितने तारीख का है, ये देखो ये तीस अक्टूबर का है। कितने तारीख का है, तीस अक्टूबर का है। तो हमने यहाँ पर क्या किया भाई, हमने यहाँ पर क्या किया, इसके हाई को मार्क कर लिया। आपको यहाँ पर मैं बैक टेस्टिंग करके दिखा रहा हूँ। हमने यहाँ पर इसके हाई को मार्क कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर चलिए मैं आपको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर ले चलता हूँ। तो यहाँ पर पहले देख लो, यहाँ पर एग्जैक्ट कितने तारीख का मार्केट है, यहाँ पर देखो तीस तारीख का है, तीस अक्टूबर का। अब चलो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर ले चलता हूँ। अब यहाँ पर देखो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ चुके हैं। अब चलिए तीस तारीख वाला मार्केट देख लेते हैं भाई मेरे। तो तीस तारीख वाला जो है, चलिए चलिए मैं आपको और दिखाता हूँ, बैक टू बैक टेस्टिंग करके दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए भी।
तुक्काबाजी करने से कोई फ़ायदा नहीं है। अगर तुक्काबाजी करोगे ना तो इस मार्केट के अंदर कभी भी सक्सेस नहीं हो पाओगे, मैं गारंटी दे करके कह देता हूँ। ठीक, देखो यहाँ पर, यहाँ देखो एक तीन चार, ठीक है, ये यहाँ पर ये नौ चालीस नौ पैंतालीस, ठीक है, इसका हाई है ये, ये है हाई। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, अब कंडीशन समझो, जो 30 मिनट का पहला कैंडल होगा, ठीक है, 30 मिनट का जो पहला कैंडल होगा, यहाँ पर भी लॉजिक समझना, जो 30 मिनट का पहला कैंडल होगा और उसके बाद आप 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाओगे। देखो साइडवेज मार्केट के अंदर भी आप लोग यहाँ पर बच सकते हो, ट्रेड को अवॉइड कर सकते हो। तो देखो 5 मिनट 30 मिनट जब का जो कैंडल हाई लो को मार्क कर लोगे और उसके बाद जो 5 मिनट का कैंडल बनेगा ना, उसके हाई के ऊपर या फिर लो के नीचे क्लोजिंग देनी चाहिए। अगर नहीं देता है, 30 मिनट का जो कैंडल बनेगा, अगला कैंडल जो 5 मिनट का बनेगा, अगर नहीं देता है तो उस दिन आपको ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। अगर ट्रेड को अवॉइड नहीं करोगे तो यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंसोगे। देख सकते हो यहाँ पर क्लियर कट, तभी तो मैं आपको कहा पॉइंट टू पॉइंट आप लोगों को समझना है, अगर नहीं समझोगे तो नहीं समझ में आएगा। देखो यहाँ पर पूरा का पूरा दिन टाइम पास किया, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ पर चलो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। अब यही है, ये कितने तारीख है, 28 तारीख का है ना। तो अब 28 तारीख से पहले कौ-, कौन सा आ गया, 29 तारीख वाला मार्केट। अब यहाँ पर देखो 29 तारीख वाला मार्केट है, ये 10 बजे, और यहाँ पर ओपनिंग हुआ है। देखो यहाँ ओपनिंग हुआ, जो 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर देखोगे तो 6 कैंडल होगा, तो 6 कैंडल होगा, तो ये पहला कैंडल है, ये देख सकते हो 9:15 का, ये द-, तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये छठवां कैंडल है। यहाँ पर देख सकते हो 9:40 तक का कैंडल। यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो 1 2 3 4 5 6, ठीक है। अब इसको क्या करना है भैया, यहाँ पर इसके हाई को मार्क कर दिया, इसके लो को भी मार्क कर दिया, ठीक है। ये देखो ये मैंने मार्क कर दिया लो को। अब देखो इसके लो के नीचे क्लोजिंग दिया, दिया ना क्लोजिंग, तो ये जो क्लोजिंग दिया तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आप पुट की एंट्री बना लो, पुट की एंट्री बना लिए। अब पुट की एंट्री बनाने के बाद मैं आपको क्या कहा, ये इस कैंडल का आपको यहाँ पर एसएल लगा लेना है। यहाँ पर ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, यहाँ पर एसएल लगा लेना है। और जब यहाँ पर आप एसएल लगा लेते हो तो यहाँ पर अगर आपका एसएल कितने पॉइंट का होता है भाई, यहाँ पर अगर एसएल की बात करोगे तो यहाँ पर आपने एसएल लगा लिया, थोड़ा बफर लगा करके, ठीक है, 24,241 का। यहाँ पर क्या किया, एसएल हिट कर गया।
एसएल हिट कर गया, यहाँ पर देखो प्रूफ दिखाऊंगा। एसएल अगर यहाँ पर हिट कर गया, देख सकते हो एसएल यहाँ पर हिट कर गया, तो एसएल अगर यहाँ पर हिट कर गया आपको वेट करना है, वेट करना है और वेट तब तक करना है जब तक ये हाई और ये लो, वेट करना है। देखो यहाँ पर ये जो लो है यहाँ पर ब्रेक कर दिया, दोबारा दोबारा ब्रेक करने के बाद क्या किया, फिर आया। यहाँ पर अगर आप कॉल की एंट्री बनाते हो तो यहाँ पर अच्छे से ट्रैप के अंदर फंस जाओगे। आपको वेट करना है। ये जो हाई हमने मार्क किया, ये जो हाई मार्क किया, ये इसके हाई के ऊपर अगर कैंडल क्लोज दे देती है तो यहाँ पर एंट्री बना लीजिए, ठीक है, यहाँ पर एंट्री बना लीजिए। यहाँ पर एंट्री बना लिया तो टारगेट आप देख सकते हो कितना बड़ा अपसाइड का रैली देखने को मिला। मतलब अगर यहाँ पर एसएल की बात करोगे तो भैया मेरे एसएल आपका यहाँ पर ज़्यादा लंबा नहीं रहने वाला। यहाँ पर एंट्री बनाया क्लोजिंग पे, तो यहाँ से लेकर के अगर यहाँ तक की बात करें, प्रूफ दे देता हूँ मैं आप लोगों को, ये कैंडल क्लोजिंग दिया और यहाँ पर एंट्री बना लिए तो देखिए कितने पॉइंट का हो गया, ये हो गया फिफ्टी पॉइंट का। तो फिफ्टी पॉइंट का जो यहाँ पर हुआ तो वहाँ पर कितना बनेगा प्रीमियम, प्रीमियम बनेगा ट्वेंटी टू रुपीज़ का एसएल लगेगा, ठीक है, ट्वेंटी टू रुपीज़ का एसएल लगेगा और टारगेट आप लोगों को बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा, ठीक है। अब चलो मैं आपको और दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर कोई चांस ही नहीं है लॉस होने का, ठीक है ना, कोई चांस नहीं होता है यहाँ पर लॉस होने का, बस लॉस होगा आप लोगों के वजह से लॉस होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर क्या हुआ भैया, नौ पंद्रह पर मार्केट ओपनिंग हुई, ठीक है। तो यहाँ पर देखो नौ पंद्रह, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः कैंडल है। अब छः कैंडल ये तीस मिनट का टाइम फ्रेम में हम करेंगे मार्क, ठीक है। मैं आपको मैं पहले बता दिया, ये इसका लो है, ये इसका लो है, एग्जैक्ट लेवल की बात करेंगे, ये ये इसका लो है। अब यहाँ पर क्या किया भैया, क्या इसके लो के नीचे क्लोजिंग दिया, नहीं दिया। और हाई कौन सा है, ये फर्स्ट वाला कैंडल, फर्स्ट वाला जो कैंडल हाई है, इसको वेट करो, यहाँ पर वेट करो। देखो यहाँ से सपोर्ट ले लिया ना भाई, यहाँ से सपोर्ट ले लिया। जब यहीं से सपोर्ट ले लिया तो हमें यहाँ पर वेट करना है, ऐसा नहीं यहाँ पर एंट्री बना लेना है। हमें देखना है ये जो हाई है रेजिस्टेंस हो गया तो इसके ऊपर कोई कैंडल क्लोजिंग देनी चाहिए। तो यहाँ पर कैंडल क्लोजिंग दिया, देखो यहाँ पर यहाँ से लेकर के अगर यहाँ तक यहाँ एंट्री बना लेते हो तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की बात करेंगे तो देखो मैंने सिक्सटी पॉइंट बोला, यहाँ पर देखो एक सौ उनतीस पॉइंट यहाँ पर टारगेट देखने को मिलेगा। और एसएल कहाँ पर लगेगा भाई मेरे, यहाँ पर भी एसएल जो लगेगा ये कैंडल का लगेगा, ये कैंडल का, ये जो कैंडल पहला बनता है ना, तीस मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर देखोगे तो पहला पाँच मिनट का कैंडल बना, तो इसका जो लो बनेगा, इसका जो लो है, लो यहाँ तक का एसएल लगा लो, हिट होने का कोई चांस ही नहीं है, यहाँ पर हिट होने का कोई चांस ही नहीं है।
एसएल टारगेट हिट होगा, ठीक है। एक और दिखा देता हूँ, वीडियो नहीं तो बहुत लंबी हो जाएगी, फिर आप लोग कहोगे इतना लंबा वीडियो बना दिया, तो इसीलिए जो है मैं आपको यहाँ यहाँ पर क्लियर यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। देखो ये नौ पंद्रह, एक दो तीन चार पाँच छः, ये है छेमा कैंडल, ठीक है, तीन तीन छः। अब मैंने इसके लो को मार्क कर लिया, ये है लो, यहाँ पर तो मार्केट नीचे आई है ना। देखो अब यहाँ पर पाँच मिनट का जो कैंडल है इसके लो के नीचे क्लोजिंग दिया। भाई देखो यहाँ पर कितना लंबा टारगेट दिया, यहाँ पर तुमने एंट्री बना लिया, यहाँ पर भी तुम एंट्री बना लिया, और यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखो कितना लंबा टारगेट है। बहुत बड़े बड़े टारगेट अगर आपको ऐसे ट्रेल करना आता है तो बहुत बड़े बड़े टारगेट आप लोगों को अचीवमेंट होते को दिख सकता है। यहाँ पर लाइव प्रूफ है आपके सामने, लॉस तो बिल्कुल नहीं होगा। तभी भी मैं यहाँ पर जो एक्यूरेसी रखा है इसकी 85% ही एक्यूरेसी रखा है, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये स्ट्रेटजी समझ में आ गई होगी। देखिए मेरा जो भी स्ट्रेटजी होता है टाइम के ऊपर ही होता है। आप लोगों को अगर और भी सीखना है डीपली के अंदर टाइम के बारे में, ना कि यहाँ पर चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न या फिर इंडिकेटर या फिर यहाँ पर ऑप्शन चेन कुछ भी नहीं सिखाया जाता, सिर्फ यहाँ पर टाइम के बारे में बताया जाता है। तो इससे जो अगर ज़बरदस्त स्ट्रेटजी आप लोगों को सीखना है तो मेरे चैनल पर ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो ये जो है ना वीडियो सिर्फ उन लोगों को देखने को मिलेगा जो मेरे चैनल पर मेंबरशिप लिए हुए हैं। तो आप लोग फटाफट से ज्वाइन कर लें, आप लोगों को वीडियो देखने को बहुत ही जल्द मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ ये स्ट्रेटजी आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।